Hello friends, welcome to your own channel Daily Stock. तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम mindteck के डिटेल्ड एनालिसिस के बारे में बात करेंगे और जानेंगे कि आपको mindteck के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम ये जानेंगे कि कंपनी काम क्या करती है। तो देखिए, ये जो कंपनी है ये ग्लोबली काम करने वाली कंपनी है, यानी कि बाहर भी इस कंपनी का प्रेजेंस है और ये एक टेक्नोलॉजी कंपनी है जो कि सॉफ्टवेयर सर्विसेज और IT services provide करवाने का काम करती है। तो देखिए, अधिकतर ये कंपनी किन कंपनी को ये सर्विसेज प्रोवाइड करवाती है, जो जो नए नए स्टार्टअप्स आ रहे हैं, उसके अलावा जो यूनिवर्सिटीज़ हैं और जो गवर्नमेंट एंटिटीज़ होती हैं, तो उन्हें ये कंपनी अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करवाती है। वो देखिए, पिछले कुछ दिनों से ये जो स्टॉक है ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है, क्योंकि लगातार कंपनी को पिछले अगर हम बात करेंगे 3 से 4 महीने से लगातार नए ऑर्डर्स मिल रहे हैं, यानी कि नए कॉन्ट्रैक्ट कंपनी के बन रहे हैं नए नए एंटिटीज़ के साथ, जिसकी वजह से मार्केट को ऐसा लग रहा है कि ये पर्टिकुलरली जो अक्टूबर से दिसंबर वाला क्वार्टर है तो ये कंपनी के लिए काफ़ी फिनोमिनल हो सकता है। तो अभी यहाँ पर अगर हम कंपनी के कुछ डेटा की अगर हम बात करेंगे तो देखिए 604 करोड़ का इस कंपनी का मार्केट कैप है। तो काफ़ी छोटी कंपनी, एक स्मॉल कैप ये कंपनी है, जिसमें से अगर हम देखेंगे अराउंड 50% अगर हम देखेंगे तो पिछले एक महीने में स्टॉक रैली हुआ है, यानी कि एक महीने पहले के अगर हम मार्केट कैप की बात करेंगे तो वो अराउंड 300 करोड़ का था। तो देखिए, इतनी छोटी सी कंपनी तो इसको मैनिपुलेट करना काफ़ी ईजी है। तो एक रिटर्न point of view से हमें यहाँ पे एनालाइज नहीं करना है, हमें यहाँ पे एनालाइज करना है तो एक फंडामेंटल point of view से देखना है। तो अगर हम देखेंगे तो अभी 18 के पी पे ये स्टॉक अभी ट्रेड हो रहा है और 4.31 का यहाँ पे प्राइस टू बुक रेशियो है। तो देखिए, जिस तरीके से कंटिन्यूसली यहाँ पे कंपनी को ऑर्डर्स मिले हैं, एक अच्छी प्रॉफिटेबिलिटी आती है, तो ये वैल्यूएशन का पैरामीटर जो है वो काफ़ी अट्रैक्टिव हमें आने वाले क्वार्टर्स में नजर आएगा। अब देखिए, फाइनेंशियल ट्रेंड जो कंपनी का है वो इतना खास नहीं है। अगर हम पिछले 4 फाइनेंशियल ईयर्स से अगर हम देखेंगे तो कुछ ज़्यादा यहाँ पे कंपनी के रेवेन्यू के नंबर्स में हमें ग्रोथ देखने को नहीं मिली है। और पिछले 4 साल में से 2 साल तो कंपनी लॉस में भी है और 1 साल नी के बराबर कंपनी का प्रॉफिट, और पिछले साल भी लगभग 10 करोड़ का ही नेट प्रॉफिट का नंबर था। देखिए, 10 करोड़ का ही क्यों, अगर हम देखेंगे तो जो मार्जिन यहाँ पे अभी अभी नजर आते हैं ये लेस देन 3% के नेट प्रॉफिट मार्जिन परसेंटेज है। लेकिन देखिए, यहाँ पर एक ऑपरेटिंग लेवरेज वाला रूल आ जाता है, क्योंकि एक हद के पास जब तक कंपनी के रेवेन्यू के नंबर नहीं जाएंगे तो तब तक जो मार्जिन मार्केट को चाहिए वो मार्जिन हमें इन कंपनीज में देखने को नहीं मिलेगा। क्योंकि देखिए, सीधी सी बात है कि अगर यहाँ पे 100 करोड़ का रेवेन्यू का नंबर बढ़ेगा तो 100 करोड़ के कंपनी के एक्सपेंस नहीं बढ़ेंगे, तो वहीं पे वो मार्जिन कंपनी के इंप्रूव होंगे। तो यहाँ पे नेट प्रॉफिट मार्जिन पे इतनी ज़्यादा बात हमको नहीं करनी चाहिए।
अब यहाँ पर अगर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर हम बात करेंगे तो देखिए एक स्मॉल कंपनी जिसमें से अगर हम देखेंगे 64% की जो होल्डिंग है वो यहाँ पे प्रमोटर्स के पास है। तो ये मार्केट को काफ़ी पॉजिटिव लगा है। अब क्यों पॉजिटिव लगा है तो कि देखिए एक IT company और IT companies अगर हम देखेंगे सारी IT companies almost अच्छे से काम कर रही है और सबके रेवेन्यू में अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है। और अगर हमारे जो रिटेल इन्वेस्टर्स है वो देखेंगे इतना अगर प्रमोटर्स का होल्डिंग है तो जरूर यहाँ पे इतना प्रमोटर्स को इस कंपनी पे कॉन्फिडेंस होगा तभी उनका इतना होल्डिंग है। अब अगर हम बात करेंगे तो उसके बाद में जो मेन होल्डिंग हमें नजर आती है वो है रिटेल इन्वेस्टर्स की अराउंड 34.23%। तो देखिए छोटी कंपनीज हैं तो इसके अंदर अगर हम देखेंगे तो एक्चुअली में जो ज़्यादा होल्डिंग होती है वो रिटेल इन्वेस्टर्स की ही होती है। अब ये देखिए अगर हम पिछले 3 क्वार्टर्स की अगर हम रेवेन्यू स्टेटमेंट की अगर हम बात करेंगे, यानी कि जो statement of profit and loss है, तो यहाँ पर कोई ज़्यादा ग्रोथ हमें रेवेन्यू के नंबर्स में देखने को नहीं मिली है। देखिए 72 फिर के बाद में 73 फिर 75 करोड़ का। और अगर प्रॉफिटेबिलिटी की बात करेंगे तो देखिए 5 करोड़ का प्रॉफिट, उसके बाद में 21 करोड़ का। लेकिन उसके बाद फिर से कंपनी के जो एक्सपेंसेस हैं वो फिर से बढ़ गए थे और फिर से जो प्रॉफिटेबिलिटी वाला नंबर है वो हमें कम होता हुआ नजर आ गया था। अब देखिए ये जो नंबर है यहाँ पर कोविड की सेकंड वेव थी तो वर्क फ्रॉम होम चल रहा था, जो कंपनी के जो ऑफिस एक्सपेंसेस होते हैं वो काफ़ी कम हो गए थे, तो उसकी की वजह से ये सीधा नेट प्रॉफिट में कंपनी को ग्रो होने में यहाँ पे कंपनी को बेनिफिट मिला था। लेकिन देखिए अभी पिछले 2 से 3 महीने से लगातार कंपनी को कंटिन्यूसली ऑर्डर्स मिल रहे हैं। वहां पर देखना जरूरी बन जाएगा कि ये जो पर्टिकुलरली आने वाले क्वार्टर है अक्टूबर से दिसंबर वाला, यहाँ पे कंपनी कैसा परफॉर्मेंस दिखाती है। अब अगर हम यहाँ पे रिटर्न रेशियोज की बात करेंगे तो रिटर्न ऑन इक्विटी का नंबर यहाँ पे अराउंड 7.78% है। तो देखिए हार्डली कंपनी का नी के बराबर का प्रॉफिट है, तो यहाँ पे ये रिटर्न के जो नंबर्स हैं ये इतने अच्छे हमें यहाँ पे नजर नहीं आएंगे। और उसके अलावा अगर हम आरओसी के नंबर्स की बात करेंगे तो ये नंबर आता है 12% पे। देखिए 12% का आरओसी एक being a small cap company अगर हम देखेंगे तो ये एक अच्छा आरओसी माना जाता है। अगर रिटर्न ऑन एसेट की बात करेंगे तो ये नंबर आता है 5.25 पे। तो अगर हम देखेंगे एक स्मॉल कैप कंपनी के हिसाब से जो रेवेन्यू कंपनी का है उसके हिसाब से ये रिटर्न रेशियोज अच्छे हैं। अगर आने वाले टाइम पे रेवेन्यू ग्रोथ फिनोमिनल रहता है तो ये जो नंबर्स हैं, अगर प्रॉफिटेबिलिटी अराउंड यहाँ से 2.5 टाइम्स अगर होती है तो ये नंबर्स काफ़ी ज़्यादा फिनोमिनल लगेंगे और मार्केट को ये नंबर्स काफ़ी पसंद आ सकते हैं।
तो देखिए यहाँ पे कंपनी पहले डेट फ्री थी, लेकिन 2021 में कंपनी ने डेट लिया है, लगभग 0.13 का यहाँ पे डेट टू इक्विटी कंपनी का हो गया है। लेकिन देखिए फिर भी अगर हम देखेंगे तो 3 से 4 करोड़ का कंपनी के ऊपर डेट है, तो 300 करोड़ के रेवेन्यू के ऊपर डेट के लिए कोई भी इशूज हमें यहाँ पे कंपनी के लिए नज़र नहीं आते। और खास करके जो इंटरेस्ट कवरेज रेशियो है वो यहाँ पे 10.78 है, यानी कि जितना इंटरेस्ट कंपनी को पे करना है उसका 10 टाइम्स यहाँ पे कंपनी ऑपरेटिंग प्रॉफिट कमा रही है। देखा जाए तो ये नंबर में मुझे डेट से रिलेटेड यहाँ पे कंपनी के लिए कोई इशूज नजर नहीं आते हैं। अब देखिए 235 पिछले कुछ दिनों से अगर हम देखेंगे तो ये स्टॉक लगातार रैली कर रहा है। अगर हम देखेंगे 5 साल में इसका 11 रुपये का लो है और अभी 235 पे ये स्टॉक अभी ट्रेड हो रहा है। तो देखा जाए तो रिटर्न्स यहाँ पे काफ़ी अच्छे रहे हैं। लेकिन देखिए दोस्तों, अगर आपको एक long term point of view से अगर आपको ये इन्वेस्ट करना है तो यहाँ पे कोई भी चीज़ ऐसी नहीं थी कि जो हमें यहाँ पे श्योरिटी दे। क्योंकि पिछले 4 ईयर का जो फाइनेंशियल ट्रेंड है अगर हम वो देखेंगे तो वहाँ पर कोई ज़्यादा रेवेन्यू ग्रोथ नहीं रहा है। उसके अलावा अगर हम प्रॉफिटेबिलिटी की भी अगर हम बात करेंगे तो प्रॉफिटेबिलिटी में के नंबर्स में भी कुछ इतना खास हमें देखने को नहीं मिला है। लेकिन अगर हम देखेंगे पिछले कुछ महीनों से ये स्टॉक रैली क्यों किया है, क्योंकि मार्केट में लगातार न्यूज़ आई है और उसके अलावा अगर हम देखेंगे तो काफ़ी छोटी कंपनी है, तो यानी कि अगर 50 से 60 करोड़ की भी अगर साथ में अगर 100-150 लोग अगर मिलके अगर इस स्टॉक को बाय करेंगे तो ऑटोमेटिकली ये स्टॉक रैली हो जाएगा। तो यहाँ पे ज़्यादा वॉल्यूम की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर एक शॉर्ट टर्म में रैली हुई है, लेकिन मेरे ख्याल से being a long term investor मेरे ख्याल से ये स्टॉक को अवॉइड करना ही सही रहेगा। और खास करके जो मार्केट में जो रेवेन्यू के नंबर्स की बात चल रही है, जो ऑर्डर्स कंपनी को मिले हैं, तो इसकी जब तक हमें श्योरिटी नहीं मिल जाती है तो जब तक मेरे ख्याल से यहाँ पे इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए। अब अगर हम बात करेंगे शॉर्ट टर्म की तो देखिए एक बात, भले लॉन्ग टर्म यहाँ पे जो रेवेन्यू के नंबर्स की अगर हम बात करेंगे, हो सकता है कि वो स्टोरी यहाँ पे बनती हुई नज़र आ रही हो, लेकिन इतना जो 50% की रैली पिछले एक महीने में हमें देखने को मिली है, तो क्या रेवेन्यू के नंबर्स हमें 50% क्वार्टरली बेसिस पे ग्रो होते हुए नजर आएंगे? तो I really doubt that. तो जितनी ग्रोथ कंपनी की होने वाली है उतने डिस्काउंटिंग मार्केट ने ऑलरेडी कर ली है, तो लॉन्ग टर्म के लिए तो यहाँ पे इन्वेस्ट करना बिल्कुल भी सही नहीं बनता है। लेकिन अगर हम short term point of view से अगर हम बात करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा ये स्टॉक ऑलरेडी भाग चुका है और हो सकता है कि 2 से 3 दिन और यहाँ पे अपर सर्किट लगे, लेकिन बीइंग अ रिटेल इन्वेस्टर आपने यहाँ पे कॉशियस रहना चाहिए क्योंकि 5% का ही सर्किट है। अगर लोअर सर्किट लगेगा और अगर आपने स्टॉक को बाय किया हुआ है तो आप अपने स्टॉक को सेल नहीं कर पाएंगे। तो हो सकता है कि अगर आप ज़्यादा रिटर्न्स के आपको लग रहा हो कि ये स्टॉक 100% रैली करेगा, लेकिन हो सकता है कि उस 100% के चक्कर में आप अपनी कैपिटल को डिप्लॉय कर बैठें। ये बात आपको माइंड में रखनी है। तो दोस्तों मैं होप करता हूँ कि mindteck के पूरे डिटेल्ड एनालिसिस के बारे में आपको सब कुछ पता चल गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है तो आप कमेंट कीजिए, मैं ज़रूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूँगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.